आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ झटपट बनने वाली anda biryani की रेसिपी। आज की इस बिरयानी को हम बनाएंगे कुकर में और आज की इस बिरयानी में हम बिल्कुल भी साबुत गरम मसालों का इस्तेमाल नहीं करेंगे। बहुत कम मसालों में आज की इस रेसिपी को हम बना के तैयार करेंगे, लेकिन स्वाद बहुत लाजवाब आएगा।
तो चलते हैं रेसिपी को बनाने के लिए।
सब्सक्राइब बटन दबा के मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन ज़रूर दबाएं ताकि आने वाले सभी लेटेस्ट वीडियो को आप सबसे पहले देख सकें।
anda biryani बनाने के लिए यहाँ पे मैंने छः उबले हुए अंडे लिए हैं। अंडे को यहाँ पे मैंने छील लिया है। अब हम यहाँ पे थोड़ा सा हल्दी पाउडर डाल देंगे। थोड़ा सा यहाँ पे आपको डालना है नमक या नमक स्वाद के अनुसार और थोड़ा सा लाल मिर्ची पाउडर डाल के सभी मसालों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हम इसे थोड़ी देर के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे और चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस के लिए। कुकर में लगभग आधा कप तेल डाल के हम उसे अच्छे से गर्म कर लेंगे। सारे प्रोसेस को हम कुकर में ही करेंगे, इसलिए यहाँ पे आपको थोड़े से ज़्यादा तेल का इस्तेमाल करना है। तो अब हम क्या करेंगे ना कि बिरयानी के लिए सबसे पहले हम ब्राउन अनियन बनाएंगे। तो यहाँ पे आपको डालना है लगभग चार बड़े आकार का कटा हुआ प्याज। प्याज को आप लंबे आकार में काटें और हाथ से अच्छे से मसल दें तो क्या होगा ना, प्याज का एक एक लेयर खुल जाता है। ये देखिए पतले पतले लेयर आपको दिख रहे हैं ना। तो जब इसके लेयर खुल जाते हैं ना तो जो ब्राउन अनियन है वो बहुत अच्छे क्रिस्पी बन के तैयार होते हैं। तो गैस का आंच यहाँ पे आप तेज़ रखें और इसे लगातार चलाते हुए फ्राई करें और जैसे जैसे ये फ्राई होता जाएगा आप देखेंगे कि इसका अनुपात पहले से काफ़ी कम हो गया है। तो प्याज यहाँ पे हमारा अच्छा सा सुनहरा हो गया है। तो अब हम इसे फटाफट से तेल में से निकाल लेंगे, क्योंकि इससे ज़्यादा अगर हम इसे फ्राई कर देंगे ना तो प्याज क्या होगा ना कि कड़वा लगने लगेगा। तो कुकर में जो बचा हुआ तेल है इसी में हम बिरयानी को बनाएंगे, एक्स्ट्रा तेल बिल्कुल भी ऐड नहीं करेंगे। तो जो हमने अंडे को मैरिनेट करके रखा था उसे डाल देंगे और हल्का सा इसे हम फ्राई कर लेंगे। चाहे तो अंडे को आप कढ़ाई में भी तल सकते हैं, लेकिन मैंने क्या किया है ना कि कुकर में ही सारे प्रोसेस कर लिए हैं, इससे हमारा एक्स्ट्रा बर्तन जूठा नहीं होगा। तो बस अब हम क्या करेंगे कि इसे फटाफट से कुकर में से निकाल लेंगे। इसे आपको बहुत ज़्यादा नहीं फ्राई करना है, बस हल्का सा इसके ऊपर एक सुनहरा लेयर आ जाए तो आप इसे कुकर में से निकाल लें। तो गैस का आंच बिल्कुल धीमा कर देंगे और अब आपको यहाँ पे डालना है दो मीडियम आकार के कटे हुए प्याज। आज के इस बिरयानी में तड़के में ना ही हम जीरा का इस्तेमाल करेंगे और ना ही साबुत गरम मसाले का। बहुत ही सिंपल तरीके से आज की इस बिरयानी को बनाएंगे और स्वाद बहुत ही लाजवाब आएगा। तो प्याज को हम हल्का सा नरम होने तक भून लेंगे। गैस का आंच मीडियम रखेंगे। तो प्याज यहाँ पे हल्की सी नरम हो गई है। तो एक बड़े आकार का यहाँ पे आप टमाटर डाल दें और टमाटर जल्दी पक जाए इसलिए यहीं पे आप एक छोटा चम्मच नमक डाल दें। मिक्स कर लें और इसे दो तीन मिनट तक भून लें।
प्याज टमाटर यहाँ पे अच्छे से पक गए हैं तो अब आपको यहाँ पे डालना है अदरक लहसुन का पेस्ट। तो मैं यहाँ पे दो चम्मच अदरक लहसुन के पेस्ट का इस्तेमाल कर रही हूँ। चाहे तो यहाँ पे आप अदरक लहसुन को दरदरा कूट के भी डाल सकते हैं। गैस का आंच बिल्कुल धीमा रखें। आधा छोटा चम्मच यहाँ पे आपको डालना है हल्दी पाउडर, एक छोटा चम्मच लाल मिर्ची पाउडर या मिर्ची आप अपने तीखे के अनुसार इसमें डालें। एक चम्मच यहाँ पे आपको डालना है धनिया पाउडर, आधा छोटा चम्मच गरम मसाला पाउडर। बिरयानी मसाला हम थोड़ा सा इसमें ज़्यादा डालेंगे तो दो छोटे चम्मच यहाँ पे आप बिरयानी मसाला का इस्तेमाल करें। मसालों को अच्छे से मिला लें और लगभग 30 सेकंड के लिए धीमी आंच पे इसे प्याज टमाटर के साथ भून लें। तो मसाले यहाँ पे हमारे अच्छे से भुन गए हैं। अब आपको यहाँ पे डालना है दही। तो एक छोटा कटोरी मैं यहाँ पे दही डाल रही हूँ, वेट से ये 100 ग्राम दही है। और दही को आप अच्छे से फेंट लें, उसके बाद डालें ताकि इसमें बिल्कुल भी गिलटियाँ ना रहें। कटोरी में थोड़ा सा पानी डाल के जो बचा हुआ दही है उसे भी निकाल के डाल देंगे। दही डालने के बाद गैस का आंच आप तेज कर दें और इसे लगातार चलाते हुए पकाएं। नहीं तो क्या होता है ना, कभी-कभी दही फट जाती है। तो लगातार चलाते हुए आपको तब तक पकाना है जब तक कि तेल इसके ऊपर दोबारा से तैरने ना लगे। तो यहाँ पे एक मिनट मैंने इसे हाई फ्लेम पे पकाया और ये देखिए तेल इसके ऊपर तैरने लगा है। अब आपको यहाँ पे डालना है पुदीने के पत्ते। साथ ही साथ इसी के हम थोड़ा सा हरी धनिया भी डाल देंगे। पुदीने का फ्लेवर बिरयानी में बहुत अच्छा आता है, तो अगर आपके पास पुदीने हैं तो आप ज़रूर डालिएगा, अगर नहीं है तो इसके बगैर भी आप बिरयानी बना सकते हैं। थोड़ा सा हम इसमें डालेंगे भुना हुआ प्याज। मसाले के साथ इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और धीमी आंच पे एक मिनट इसे पकने के लिए छोड़ देंगे। जब तक ये मसाले के साथ पक रहा है तब तक हम चावल धो के तैयार कर लेते हैं।
अब आपको चाहिए होगा चावल। तो यहाँ पे मैंने बासमती चावल का इस्तेमाल किया है। अच्छे क्वालिटी के बासमती चावल का इस्तेमाल करें, एक एक दाना अलग अलग बन के तैयार होता है।
तो यहाँ पे मैंने डेढ़ गिलास बासमती चावल का इस्तेमाल किया है।
तो अब हम इसमें पानी डाल के इसे अच्छे से धो लेंगे।
तो यहाँ पे मैंने चावल को अच्छे से धो लिया है और जितना एक्स्ट्रा पानी था वो मैंने हटा दिया है। तो मसाला यहाँ पे हमारा भुन के तैयार हो गया है। अब हम क्या करेंगे ना कि जो हमने अंडा फ्राई करके रखा था उसे डाल देंगे। थोड़ा सा इसके ऊपर आपको डालना है भुना हुआ प्याज। इसी के साथ हम यहाँ पे डालेंगे थोड़ा सा पुदीने के पत्ते और जो हमने चावल धो के रखा था ना वो डाल देंगे इसके ऊपर। तो अब आपको यहाँ पे डालना है पानी। तो जिस गिलास से आपने चावल नापा था उसी गिलास से आपको पानी डालना है। तो डेढ़ गिलास चावल के लिए यहाँ पे आप ढाई गिलास पानी का इस्तेमाल करें। अब आप क्या करें कि जो बचे हुए दो अंडे थे वो भी इसके ऊपर डाल दें। अब आप नमक डाल दें। तो मैं यहाँ पे डेढ़ छोटा चम्मच नमक डाल रही हूँ और टेंशन ना लें, बाद में हमने नमक डाला है तब भी नमक अच्छे से मिक्स हो जाएगा चावल में। इसके ऊपर अब लास्ट में आपको डालना है धनिया और थोड़े से पुदीना के पत्ते।
और थोड़ा सा भुना हुआ प्याज। जब भी हम anda biryani बनाते हैं ना तो क्या करते हैं कि पहले चावल को पका लेते हैं, उसके बाद हम उसकी लेयरिंग करते हैं। लेकिन हमने इसमें चावल को नहीं पकाया, कच्चे चावल का इस्तेमाल किया है, लेकिन लेयरिंग वैसे ही करेंगे। और बस इसमें क्या होता है ना कि दो कलर के चावल नहीं दिखते हैं, लेकिन स्वाद बहुत लाजवाब आता है। तो अब आप क्या करें कि कुकर का ढक्कन लगा दें और हाई फ्लेम पे एक सीटी लगने के लिए छोड़ दें। अब आप गैस बंद कर दें और जब कुकर का प्रेशर पूरी तरीके से निकल जाए उसके बाद आप कुकर का ढक्कन खोलें। और ये लीजिए हमारी anda biryani बनके तैयार है गर्मा गर्म सर्व करने के लिए। और मैं आपको दिखा देती हूँ, ये देखिए चावल का एक एक दाना जो है ना वो बिल्कुल अलग-अलग है, बिल्कुल खिले-खिले हमारे बिरयानी के चावल तैयार हुए हैं। तो चलते हैं इसे सर्व करने के लिए। बिरयानी का मज़ा तभी आता है जब बिरयानी के साथ हो ठंडा ठंडा रायता, प्याज के कुछ स्लाइस और हो इसके साथ नींबू। अगर आप anda biryani खाने के शौकीन हैं लेकिन बिरयानी इसलिए नहीं बनाते हैं क्योंकि बनाने में इसे थोड़ा सा समय लगता है, तो टेंशन ना लें। आज की फटाफट से झटपट बनने वाली कुकर की इस बिरयानी की रेसिपी को ट्राई कीजिएगा, आप बार-बार बिरयानी बना के खाना पसंद करेंगे। तो मैं चलती हूँ इस बिरयानी का आनंद उठाने अपने परिवार के साथ। उम्मीद करती हूँ कि आज की ये रेसिपी आपको पसंद आई हो। मिलते हैं एक और नई रेसिपी के साथ रेसिपी मंत्रा में। तब तक के लिए बाय बाय।